नमस्कार, कक्षा आठ, एक्सरसाइज 3.2 प्रश्न छः हम करने जा रहे हैं। इसका ए भाग है, किसी सम समबहुभुज में कम से कम कितने अंश का अंतःकोण संभव है? याद रखिएगा अंतःकोण। तो आइए इसे देखते हैं। देखिए बच्चों, सबसे कम भुजाओं वाला जो बहुभुज होता है वो होता है त्रिभुज, तीन भुजाओं वाला। दो भुजाओं वाला कोई बहुभुज नहीं होता, एक वाला भी नहीं होता। सबसे कम भुजाएँ होती हैं तीन बहुभुज में, तो इसे कहते हैं त्रिभुज। यदि इसका सबसे छोटा अंतःकोण, तो तीन भुजाएँ हैं तो इसके तीन बाह्य कोण होंगे। अभी हम बाह्य कोण की बात कर रहे हैं, बाहर वाले कोणों की बात कर रहे हैं। ये इसके तीन बाह्य कोण हैं। तो बाह्य कोणों का योग कितना होता है, हमने बहुत बार कर लिया इस एक्सरसाइज में। बाह्य कोणों का योग होता है किसी भी बहुभुज के लिए 360 डिग्री। ठीक है, भुजाओं की संख्या कितनी है? भुजाओं की संख्या है तीन। इसका मतलब प्रत्येक बाह्य कोण किसके बराबर होगा? देखिए एक दो तीन, ये तीन कोण बराबर हैं। ठीक है, इनका योग है 360, तो हर एक कोण किसके बराबर होगा? 360 को 3 से भाग कर देंगे, 360 डिग्री को 3 से भाग कर देंगे। इसको हल करके हमें प्राप्त होगा 120 डिग्री। इसे हल करके हमें प्राप्त होगा 120 डिग्री। इसका मतलब त्रिभुज का हर बाहर वाला कोण आया 120। अब देखिए ये है रैखिक युग्म, ये सीधी रेखा है, ये टोटल कोण कितना होगा 180 डिग्री। इसमें से ये 120 है तो ये कितना होगा अंदर वाला कोण, 180 में से 120 को माइनस कर देंगे। तो मैं लिख रहा हूं प्रत्येक अंतःकोण, अंतः कोण किसके बराबर होगा, 180 डिग्री में से 120 डिग्री को माइनस कर देंगे। और हमें पता है 180 डिग्री में से 120 माइनस करो तो कितना आ जाएगा, 60 डिग्री आ जाएगा। इसका मतलब किसी समबहुभुज में कम से कम कितने अंश का अंतःकोण संभव है, 60 डिग्री का। ठीक है बच्चों, तो आप यही बात यहां अंत में लिख सकते हैं, किसी समबहुभुज में कम से कम कितने डिग्री का कोण संभव है? 60 डिग्री का अंतःकोण संभव है। आशा करता हूं यह प्रश्न आपको अच्छे से समझ आया होगा। यदि आपको ये अच्छे से समझ आया तो आप हमारे वीडियो को लाइक कर सकते हैं और इस प्रश्नावली के बाकी प्रश्न देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। वहां पर आपको बाकी सभी प्रश्न मिल जाएंगे। धन्यवाद।